तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? Welcome back to another episode of Far Cry Primal. तो यार इस गेम का फर्स्ट एपिसोड मैंने अपने चैनल पे ऑलरेडी डाल रखा है। तुम लोग अगर इस गेम की स्टोरी मिस नहीं करना चाहते तो चैनल पे जाके वो वाला एपिसोड सबसे पहले देख लेना, ठीक है। फिर भी मैं मोटे मोटे तौर पर आप लोगों को बता देता हूँ कि लास्ट वाले एपिसोड में क्या हुआ था। तो बेसिकली बारह हज़ार साल पहले एक क्लैन हुआ करता था एंड उस क्लैन का नाम था वेंजा। वो लोग अपना घर बनाने के लिए एक ज़मीन की तलाश में थे एंड फाइनली उनको वो वाली ज़मीन मिल जाती है। उस ज़मीन का नाम होता है उरुस। वो वहाँ पे अपना घर बसाते हैं एंड खुशी खुशी रहने लगते हैं, लेकिन उनकी खुशी ज़्यादा दिन तक टिकने वाली नहीं थी। उनके ऊपर कुछ बंदे अटैक कर देते हैं। जो बंदे होते हैं उडान वॉरियर्स, जो कि कैनिबल्स होते हैं, बंदों को मारकर खाने वाले, एंड इजिला वॉरियर्स भी उनके ऊपर अटैक कर देते हैं जो कि आग को कंट्रोल कर सकते हैं। तो बेसिकली उनके घर के ऊपर जब अटैक होता है तो वो इधर उधर भटकने लग जाते हैं क्योंकि उनके पास घर नहीं रहता है। तो हमारा जो कैरेक्टर है इस गेम का, उसका नाम है टकार एंड उसका एक ही टारगेट होता है अपने क्लैन के बंदों को इकट्ठा करना एंड वापस उरुस की ज़मीन में या फिर कहीं और जाके अपना एक क्लैन का एक घर बसाना, ठीक है। तो गाइस गेम बहुत मज़ेदार है, उसकी स्टोरी भी बहुत मज़ेदार है, तो जल्दी से आगे कंटिन्यू करते हैं गेम को। तो यार लास्ट वाले एपिसोड में हमारी और एक लड़की है साइला, जो कि ये रही, उसके ऊपर टाइगर ने हमला कर दिया था एंड इसके ऊपर है ना कुछ जख्म हुए थे, तो वो जख्म क्योर करने के लिए हमने कुछ लीफ वगैरह लाए थे एंड उसके जख्म क्योर करे थे। एंड इस वाले एपिसोड में हमें कुछ वेंजा भाइयों को ढूंढना है अपने एंड उनको बोलना है कि इस केव में आओ एंड ये केव है ना गाइस बहुत ही ज़्यादा सेफ है, ऐसा ये साइला बोल रही है, ठीक है। तो यहाँ पे कैंप फायर है, क्या मैं इसको जला सकता हूँ? और गाइस ये रही सैला
Smarka takar.
एंड ये कुछ तो बोल रही है। एंड गाइस बेसिकली हमें जाना है, थोड़े से वेंजर जो अपने भाई है उनको ढूंढना है एंड उनको इस केव पे लाना है। उनको बोलना है कि भाई ये केव बहुत ही ज़्यादा सुरक्षित है, इधर आओ एंड इधर अपना घर वगैरह बसा लो, ठीक है। तो चलते हैं गाइस आगे एंड ढूंढते अपने भाइयों को, वेंजा भाइयों को। और गाइस यहाँ पे एक बर्ड है, क्या इसको मैं मार सकता हूँ मेरे तीर कमान से? क्राउच करते हुए जाता हूँ धीरे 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 धीरे, लगता तो नहीं मार पाऊंगा लेकिन स्टिल ट्राई करता हूँ मैं। <laughs> हाँ मार पाया, मार पाया मैं। एंड मार के इससे कुछ कलेक्ट नहीं कर सकता भाई, ऐसे ही मार दिया फालतू में, फालतू में मार दिया यार। मुझे लगा कुछ मिलेगा इससे, लेकिन नहीं, कुछ भी नहीं मिला। और यहाँ पे एक डेर है, उसको मैं मार देता हूँ गाइस, क्योंकि खाने का बंदोबस्त होना चाहिए यार, इतना खाना नहीं मेरे पास फिलहाल। यहाँ पे थोड़े से रेड्स है, इसको भी मैं कलेक्ट कर लेता हूँ। एंड ये डियर अभी यही कहीं पे तो जाके मरा है ना। ओके, ये कुछ तो मिला है अपने को, स्लॉट या फिर जो भी बोलते हैं उसको। एंड ये डियर अभी यहीं पे जाके मरा है, इसको मैं इसका मीट में निकाल लेता हूँ गाइस एंड अपने बैक पैक में रख लेता हूँ, क्योंकि खाने की ज़रूरत पड़ेगी भाई आगे जाके। एंड यहाँ पे एक क्वेश्चन मार्क बन के आ रहा है, मुझे सबसे पहले तो यहाँ पे जाना पड़ेगा शायद से, तो मैं यहाँ पे जाता हूँ, ठीक है गाइस। एंड गाइस मैंने अभी जस्ट देखा मैं अपनी सारे के सारी चीज़ें अपग्रेड कर सकता हूँ एंड उसको अपग्रेड करने के लिए कुछ मटेरियल चाहिए होता है। बो को मैं अपग्रेड कर सकता हूँ south stone and south rock dust के साथ। मेरे पास क्लब है, क्लब को नहीं कर सकता शायद, मैं प्रोग्रेस में है अभी। एंड मेरे जो भाला है ना, मेरा स्पेयर, उसको भी मैं अपग्रेड कर सकता हूँ शायद। मैं इसके ऊपर अगर एंटर क्लिक करूँगा तो हाँ हो जाएगा, मेरा भाला अपग्रेड हो, हो गया गाइज। एंड मैं अपने सारे के सारी चीज़ें अपग्रेड कर सकता हूँ, ठीक है। एंड फिलहाल है ना गाइज थोड़ा सा स्किल्स का सीन है शायद से। ओके, तो मैं अगर ये स्किल पॉइंट अनलॉक करूँगा ना तो मेरा एक और हेल्थ बार इंक्रीज होगा। फिलहाल दो मेरे हेल्थ बार है, तीन हेल्थ बार हेल्थ बार हो जाएंगे शायद इसको अपग्रेड करने के बाद। एंड और हाँ गाइज मेरे तीन हेल्थ बार हो चुके हैं। मैं और कुछ अपग्रेड वगैरह कर सकता हूँ क्या, मैं चेक करता हूँ, ठीक है। चलो ठीक है भाई, इसको मैं कलेक्ट नहीं कर सकता हूँ क्योंकि मेरी बैक पैक फुल दिखा रहा है। एंड बैक पैक को कम कैसे करना है ये भी मुझे नहीं पता। ये रहा पैक, इसको कम कैसे करना है भाई मुझे ये भी नहीं पता है, तो छोड़ो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और गाइज वो जो उड़ान वॉरियर्स है ना वो बहुत ज़्यादा खतरनाक है भाई। वो ऐसे ही इस जंगल में घूमते रहते हैं एंड किसी को भी मार के खा जाते हैं भाई, इंसानों को मारते हैं एंड पका के खा जाते हैं भाई, मतलब खतरनाक लोग हैं भाई वो लोग। ओके, यहाँ पे एक मैमथ है एंड मैमथ के साथ मैं फाइट नहीं लूँगा भाई। लास्ट टाइम देखा हम लोगों ने, मैमथ बहुत ज़्यादा खतरनाक होता है यार। लेकिन ये मैमथ का बच्चा है I guess, ये बड़ा मैमथ नहीं है। छोड़ो भाई, मुझे पंगा नहीं लेना है भाई, बिल्कुल भी पंगा नहीं लेना है। एंड हाँ, थोड़ा सा आगे जाना है मुझे अभी भी। यहाँ पे थोड़ी सी जड़ी बूटी है अपनी, उसको भी मैं कलेक्ट कर लेता हूँ। मतलब जड़ी बूटी मतलब लास्ट टाइम है ना हम लोगों ने उस जड़ी बूटी से अपने साइला को ठीक करा था, क्योंकि उसके ऊपर शेर ने अटैक करा था ना, तो उसके वुंड जो है वो भरने के लिए अपन लोगों ने वो ग्रीन लीव्स कलेक्ट किए थे, ठीक है। तो मुझे जाना है अभी। ओके, जंगली सुअर, हाँ हाँ, एक ही फटके में उसकी ऐसी की तैसी कर दी भाई मैंने जंगली सुअर की। मुझे लगा भाई ये मुझे मार देगा, क्योंकि एक नया एनिमल आया था। और भाई कौन, क्यों भाई, क्यों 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 भाई क्यों, तेरा किसी ने कुछ बिगाड़ा था क्या कुत्ते साले? ये हाइनाज है शायद से, हाइनाज था शायद से गाइस। भाई ये इसने अचानक से अटैक कर दिया था यार मेरे ऊपर। और हाँ, इसका मीट मैंने कलेक्ट कर लिया है फिलहाल के लिए। एंड गाइस सीन ऐसा है ना, अभी फ़िलहाल के लिए मैं आठ एरोज एक साथ कैरी कर सकता हूँ। अगर मैं इसको अपग्रेड करूँगा ना तो मैं और भी ज़्यादा एरोज कैरी कर सकता हूँ शायद से।
ये रहा एक और भाई, तू मर जा भाई, चल जल्दी। अच्छा स्पेयर का डैमेज कुछ ज़्यादा है यार। अबे नीचे मत जा भाई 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 रुक भाई, रुक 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 रुक। कहाँ पे जा रहा है भाई ये? एंड शायद से मुझे इस पहाड़ी के ऊपर जाना है। पहाड़ी के ऊपर कैसे जा सकता हूँ मैं, पता नहीं यार मुझे, मैं कैसे जा सकता हूँ। अच्छा नहीं, यहाँ पे थोड़ी सी रस्सी है, शायद से मैं इससे लटक के ऊपर ऊपर जा सकता हूँ। लेट्स गो। एंड आगे और बहुत सारी रस्सियाँ हैं, इन रस्सियों से लटक लटक के मैं ऊपर जा सकता हूँ। एंड यहाँ पे थोड़े से स्टोन्स वगैरह होंगे ना, तो वो भी मैं कलेक्ट कर लेता हूँ भाई, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें अपग्रेड करने का ऑप्शन होता है इस गेम के अंदर। ओके, कहाँ पे गया वो रस्से से लटकने वाला? ये रहा। चलो भाई लटको एंड ऊपर चलो। हमें बेसिकली इस पहाड़ी को चढ़ना है, पता नहीं आगे कुछ टास्क होगा पहाड़ी को चढ़ने के बाद। एक और रस्सी है, लेट्स गो। एंड मेरी थोड़ी सी हेल्थ कम हो गई यार, मैं मैन्युअली अपनी हेल्थ को इंक्रीज़ नहीं कर सकता क्या? शायद से गाइज मैं अपनी हेल्थ को मैन्युअली इंक्रीज़ नहीं कर सकता हूँ। जब मेरी हेल्थ ऑटोमेटिकली बहुत ही ज़्यादा कम हो जाएगी ना, वैसे ही ऑटोमेटिकली मेरी हेल्थ बढ़ जाएगी जब मैं कंट्रोल दबाऊंगा तब। तो फटाफट से ऊपर चढ़ते हैं एंड देखते हैं भाई पहाड़ी के ऊपर क्या टास्क है अपने को, ठीक है। और शायद से मैं पहाड़ी के ऊपर पहुंच चुका हूँ। मुझे शायद से जाना है यहाँ पे कुछ कैंप फायर की तरह दिख रहा है मैप के अंदर, और कुछ बोन फायर्स का मिशन आया अपने को, ठीक है। मिशन है या फिर क्या है पता नहीं। ओके तो गाइज यहाँ पे ऐसा लिख के आ रहा है कि ये बॉन फायर ना अगर मैं कलेक्ट करूँगा ना, मतलब उसको जलाऊंगा ना, तो वो सारा का सारा इलाका जो है वो मेरा हो जाएगा। एंड ये जो बॉन फायर है ना, इसके कारण मैं फास्ट ट्रैवल कर सकता हूँ शायद से, कुछ ऐसा सीन है, ठीक है। तो बॉन फायर मैप में तो दिख रहा है, लेकिन कहाँ पे वो? अच्छा यहीं पे भाई, यहाँ पे कुछ बंदे हो सकते हैं, ऑलरेडी किसी ने क्लेम वगैरह कर रखा होगा ये एरिया। तो हाँ नहीं है कोई, मुझे लगा कोई होगा, लेकिन फ़िलहाल के लिए कोई नहीं है। तो मैं इसके ना अपने क्लब को आग लगा लेता हूँ गाइस। व्हाट, क्या है, क्या है भाई ये, किस चीज़ का आवाज़ है ये? अच्छा नीचे वुल्फ वगैरह है, चलो ठीक है कोई बात नहीं। इसको मैं जला सकता हूँ ना? यस मैंने इसको जला लिया है गाइस अभी। एंड ये एरिया है ना मैंने क्लेम कर लिया है, ठीक है। नाकुटी बॉनफायर, ये एरिया मैंने क्लेम कर लिया है। एंड इस जगह के ऊपर अभी मैं फास्ट ट्रैवल कर सकता हूँ गाइस। फास्ट ट्रैवल, चलो थोड़ा सा पढ़ लेता हूँ मैं कैसे फास्ट ट्रैवल करना है कैसे नहीं। ओके तो थोड़े से इंस्ट्रक्शन गाइस मुझे यहाँ पे मिली है। मैं फास्ट ट्रैवल इजीली कर सकता हूँ, लेकिन उसके बदले में ना शायद से मेरी जो हेल्थ है ना वो कम होगी, पता नहीं। और कैसे ट्रा-, फास्ट ट्रैवल करना है बेसिकली अभी मैं यहाँ पे हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैंने बॉन फायर जला जलाया था एंड वो जो अपनी केव थी ना जहाँ से मैं निकला था अभी, वहाँ पे एक बॉन फायर जला था। तो मैं ऐसी ऐसे जो मार्क है ना, इन दोनों जगह पे अभी मैं फास्ट ट्रैवल कर सकता हूँ। और आगे जाके बहुत सारे जगहों पे भी ऐसा सिंबल आएगा, मतलब मैं कैंप फायर उस जगह पे जलाऊंगा शायद, एंड then मैं उस जगह पे भी फास्ट ट्रैवल कर सकता हूँ। फिलहाल के लिए दो जगह पे मैं फास्ट ट्रैवल कर सकता हूँ। एक है अपनी केव जो कि सेफ है बहुत, वहाँ पे साइला रहती है, एंड अभी ये वाली जगह, ठीक है। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन मार्क बना हुआ आ रहा है, वहाँ पे मैं जाता हूँ, ठीक है। सबसे पहले भाई इंसानों का आवाज़ आ रहा है, इंसानों का आवाज़ आ रहा है भाई, यहाँ पे कोई है, हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट यहाँ पे कोई है। धीरे धीरे जाता हूँ एंड साइलेंट किलिंग करता हूँ गाइस मेरे बो के कारण। यही कहीं पे तो आवाज़ें आ रही है गाइस, पता नहीं कहाँ पे अभी। अच्छा भाई कोई तो हंटिंग कर रहा है यहाँ पे, और शायद से वो उडाम वॉरियर से लग तो वही रहा है मुझे। भाई बहुत सारे लोग हैं यार, क्या करूँ मैं, इनसे फाइट लूँ या नहीं? अरे ले ही लेता हूँ यार इनके ऐसी की तैसी भाई। भाई ये उडाम वॉरियर्स है और ये फाइट कर रहे हैं शायद से, और ढेर सारे उडाम वॉरियर्स है गाइस यहाँ पे। ये गया दूसरा। भाई इनको मारना बहुत ही ज़्यादा ईजी यार, पता नहीं क्यों। ओए ओए ओए, इसने देख लिया मुझे, चल मर गया, हेडशॉट खा भाई तू भी। एंड इसकी बॉडी से ना मैं थोड़ा सा सामान उठा लेता हूँ गाइस इसके भी। एंड ऊपर भी एक बंदा मारा था ना मैंने, यहाँ पे भी एक है। ओए ओए ये कुछ फेंक के मार रहा है भाई, इसके पास भी एरोज है शायद से। मैं हील कर सकता हूँ कंट्रोल दबा के। एंड इसके सा इसके पास जितना भी सामान होगा ना वो मैं कलेक्ट कर लेता हूँ। फिलहाल इसके पास मीट था, वो मैंने गाइस कलेक्ट कर लिया है। एंड मैं ऊपर कैसे जाऊँ अभी? हाँ भाई यही कहीं पे तो उड़ान वॉरियर से, और ये रहा भाई, इसने एक शॉट खाया तो है, चल निकल। हाँ दो शॉट खाए एंड मर गया ये भी। एंड इसके बॉडी के ऊपर से ना मैं मेरी एरोस वापस से ले लेता हूँ। एंड अच्छा खासा मैं ऊपर गया था यार, अच्छा जा सकता हूँ मैं अभी भी ऊपर। नाइस यार, ये चीज़ मुझे नहीं पता थी, मैं ऊपर भी जा सकता हूँ। एंड मैप में कुछ क्वेश्चन मार्क बन के आ रहा है, डैन ऑफ वॉल का लोकेशन डिस्कवर्ड, कुछ लोकेशन मैंने डिस्कवर कर लिए है। डैन ऑफ वॉल का नाम है शायद, ऐसा ही कुछ तो नाम था। एंड गाइस मैप में ना कुछ क्वेश्चन मार्क बन के आ रहे हैं दो जगह पे, तो वो दो जगह मैंने अभी तक एक्सप्लोर नहीं करी। फटाफट से उन दो जगह पे जाता हूँ एंड एक्सप्लोर करता हूँ, ठीक है, क्या चीज़ है क्या नहीं। एंड उससे भी पहले ना गाइस यहाँ पे एक केव है। अब ये केव का क्या सीन है ये मुझे नहीं पता है। हम्म, चलो केव के अंदर जाते हैं उससे भी पहले। एंड ये शायद से उडाम वॉरियर्स की केव है, यहाँ पे थोड़ा सा अंधेरा है। मैं कैंप फायर ले लेता हूँ अपने साथ में। एंड कुछ आइटम मैंने कलेक्ट कर लिया यहाँ से। बैकपैक इज फुल. <laughs> मेरे बैकपैक फुल क्यों है भाई? इस केव के अंदर तो कुछ भी नहीं था।
ऐसे फालतू में क्यों दे रखी है शायद से। तो चलता होगा इस फटाफट से उस क्वेश्चन मार्क की तरफ, ठीक है। मेरे पीछे कोई तो लगा है भाई। अबे तू क्यों मेरे पीछे लगा है, तेरे को किसने कुछ किया है क्या साले? हाँ हाँ नहीं तो भाई ये हाइनस अचानक से आ जाते हुए बीच बीच में उंगली करने के लिए। ओके भाई ये बहुत सारे जंगली जानवर है भाई यहाँ पे भाई, बहुत सारे बहुत सारे। मैं अपने आप को हील कर सकता हूँ खाना खा के। एंड हाँ भाई ये क्या है, नाइट, अच्छा रात हो गई। तो गाइस गेम वाले कहना चाहते हैं जैसे रात होते ना वैसे ही कुछ यूनिक टाइप के एनिमल्स आते हैं, उनको मार के मैं उनसे सामान कलेक्ट कर सकता हूँ। लेकिन जैसे रात होती ना वैसे ही डेंजर भी बढ़ जाता है, खतरा भी बढ़ जाता है। तो मुझे पता है यार। एंड मैं अपने वेपन्स को है ना आग लगा सकता हूँ, मुझे वो पता था ऑलरेडी। एंड एक वुल्फ ने मेरे ऊपर ऊपर फिलहाल अटैक कर लिया है, उसको भी मैं मारता हूँ गाइस फटाफट से। लेट्स गो, इसको भी मार दिया मैंने, इसका भी मीट कलेक्ट कर लेता हूँ गाइस। एंड रात होने को आई है। ऑल राइट, तो क्वेश्चन मार्क यहीं पे बन के आ रहा है। यहाँ पे नीचे आग लगी पड़ी है, stone of the lost location discovered. यहाँ पे भी शायद से वो उडान वॉरियर्स है गाइस, उनको शायद से मुझे मारना पड़ेगा, साइलेंट किलिंग करना पड़ेगा गाइस, साइलेंट किलिंग। चल निकल, ए चल निकल, चल निकल। अरे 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 भाई वो भाग रहा है, व्हाट द फ्रीक, कहाँ पे भाग रहा है ये? छुप गया शायद से वो भी। एंड इसको मैं एरो मारता हूँ। दो बंदे मर चुके हैं, वहां पे एक और बंदा था, अच्छा वो भाग गया, व्हाट द फ्रीक. लेकिन मैं यहाँ पे जंप करूंगा तो मैं पक्का मरूंगा शायद से। अच्छा नहीं मरा, नहीं मरा, मरा नहीं, मरा नहीं, लेकिन इसको मैं ज़रूर मारूंगा। निकल चल साले, वेंजा कैसा चल रहा था वेंजा, निकल साले तेरे ऐसी की तैसी। तो पहला क्वेश्चन मार्क गाइस मैंने यहाँ पे आ, ये कर लिया, एक्सप्लोर कर लिया, ठीक है। तो ऐसा ही एक और क्वेश्चन मार्क है, वहाँ पे भी जाके मैं उसको भी एक्सप्लोर कर लेता हूँ। वो रही ये वाली जगह, ठीक है। यहाँ पे भी क्वेश्चन मार्क आ रहा है, इस वाली जगह पे मैं जाता हूँ, मुझे जाना था इस वाले जगह पे। एंड थोड़े से ना एरोस भी मैं क्राफ्ट कर लेता हूँ यार, मुझे साइलेंट किलिंग करनी है, ठीक है, दूर से ही बंदों को मारना है, तो मैं थोड़ी सी साइलेंट किलिंग कर लेता हूँ। थोड़ी सी एरोस क्राफ्ट में नहीं कर सकता क्या? अच्छा नहीं, क्यों दबाना पड़ेगा मुझे उसके लिए। एंड अब मैं थोड़ी सी एरोस क्राफ्ट कर सकता हूँ। लेट्स गो, एरोस मैंने क्राफ्ट कर ली गाइस। एंड थोड़ी सी जो अपनी स्पेयर्स है उसको भी मैंने क्राफ्ट कर लिया है, ठीक है। एंड सामने ही मेरे उदान वॉरियर्स है शायद से, एंड मैं अपनी भो निकाल लेता हूँ, ठीक है। उनको ना मैं एकदम साइलेंटली किलिंग करूँगा। एंड देखो भाई जैसे रात हो गई ना, मेरे एरो के ऊपर फायर लग गया है। एंड मैं जैसे ही उनको मारूंगा ना, मैं जैसे उनको मारूंगा ना, शायद से उनके ऊपर आग लग जाएगी। और यहाँ पे उडाम वॉरियर्स नहीं है भाई, ये ऐसा ही खाली एरिया, एरिया पड़ा हुआ था। ओके, शायद से ये जगह ऐसे फालतू में दे रखी थी भाई। मैप में यहाँ पे जो क्वेश्चन मार्क आ रहा था ना, ये वही जगह है। लेकिन मैंने सिर्फ जगह को डिस्कवर किया है भाई, यहाँ से कुछ मैं कलेक्ट नहीं कर सकता हूँ शायद से। लेट मी चेक। ठीक है भाई, मैं ऐसे ही फालतू में इस वाले जगह पे आया था क्योंकि भाई यहाँ पे कुछ भी नहीं मिला, ठीक है। अभी मैं डायरेक्टली इस जगह पे ना टेलीपोर्ट कर देता हूँ। लेट्स गो, मैंने इस जगह पे टेलीपोर्ट कर दिया है गाइज अभी। एंड अभी मेरे को जाना है इस वाले डायरेक्शन में, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे क्वेश्चन मार्क आ रहा है, वहाँ पे जाऊँगा एंड देन यहाँ पे जाऊँगा। और यहाँ पे कुछ वेंजा लोगों की आवाज़ आ रही है गाइज, उनसे मैं पंगे लूँ या फिर ना लूँ भाई, समझ में नहीं आ रहा यार। उनसे मैं पंगे लूँ या ना लूँ। अच्छा वो फाइट कर रहे हैं भाई किसी के साथ, तो फाइट कर रहे हैं वो लोग। अच्छा ए मर चल, तू भी निकल चल निकल। इनको मारना बहुत ज़्यादा चिल्लर काम होता है गाइस। ये रहा तीसरा, क्या फेंक के मार रहे हैं साले, क्या फेंक के मार रहा है तू, हैं क्या फेंक के मार रहा है। और इसने किसी इंसान को मारा है भाई यार, इसने अपने वेंजा भाई लोगों को मारा है बे। छी भाई, मेरे सामने मार दिया यार उसने अभी जस्ट लिटरली। चलो इससे सामान थोड़ा सा कलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। लेकिन मैंने फाइनली इनसे बदला ले लिया गाइस अपने वेंजा भाइयों का, इनको मार के। गाइस वहाँ पे थोड़े से और वेंजा वॉरियर्स है शायद से, लेकिन वेंजा वॉरियर्स नहीं भाई, उनको कुछ और बोलते हैं, उनको शायद से उदान वॉरियर्स बोलते हैं। वेंजा मतलब अपने क्लैन के बंदे एंड उदान वॉरियर्स मतलब वो जो कैनिबल्स लोग हैं गाइस, जो अपने वेंजा लोगों को खा रहे हैं। लेकिन गाइस उनसे फालतू में पंगा नहीं लेना यार, मुझे सबसे पहले मेरे मिशंस कंप्लीट करने हैं, देन उनसे पंगा लेने की ट्राई करेंगे अपन लोग। तो सबसे पहले मेरे सामने क्वेश्चन मार्क बन के आ रहा है, वहाँ पे मैं जाता हूँ। लेकिन उससे पहले ना थोड़े से एरोज वगैरह मैं क्राफ्ट कर लेता हूँ, ठीक है। ओके ये रहा क्वेश्चन मार्क। क्वेश्चन मार्क के ऊपर गाइस मैं आ चुका हूँ, लेकिन कुछ भी नहीं हो रहा बे। मैं एग्जैक्टली क्वेश्चन मार्क के ऊपर हूँ गाइस, लेकिन कुछ भी अनलॉक नहीं हो रहा भाई। कुछ ग्लिच है क्या ये, पता नहीं भाई। थोड़ा सा ओके, यहाँ पे एक कुछ केव टाइप का है, शायद से मुझे यहीं पे आना था। अब मैं यहाँ से कैसे जाऊँ भाई? अबे तू क्यों परेशान कर रहा है भाई? मुझे लगा कोई हिरन मेरे को परेशान कर रहा है, मेरे को लगा। एंड यहाँ से मैं अंदर कैसे जा सकता हूँ क्राउच करके?
हम्म, क्राउच करके भी नहीं जा सकता। क्या मैं इसको जला सकता हूँ? लेट मी चेक। इसको मैं जला सकता हूँ क्या? अच्छा जला सकता हूँ, यस। इसको जला के मैं अभी जा सकता हूँ इसके अंदर शायद से। ऑल राइट गाइस, मैंने इसको जला के देख लिया है, लेकिन मैं स्टिल इसके अंदर नहीं जा पा रहा हूँ। भाई सामने थोड़े से बियर्स हैं और उनकी फाइट चल रही है। मैं उसको मारूँ या नहीं? नहीं मारना भाई, छोड़ो, फालतू में पंगे नहीं लेने। ओके तो फिलहाल के लिए मैप में मुझे इस वाले साइड पे थोड़े से, अ, मिशन आया है, मतलब एक मिशन आया है। मैं वहाँ पे जाके ना मिशन कंप्लीट करता हूँ, ठीक है गाइज। और ये क्या है यहाँ पे? अच्छा हाँ भाई, यहाँ पे शहद भी ले सकता हूँ शायद से मैं। अच्छा बी <laughs> ब-, अच्छा नहीं, मैं कुछ नहीं ले सकता भाई, मैं कुछ नहीं ले सकता, मैं कुछ नहीं ले सकता, मेरी हेल्थ कम हो गई भाई। मैंने फालतू में फाइट ले ली भाई, मुझे उससे कुछ नहीं मिला। वहाँ पे एक बी हाइव था, मैंने उसको तोड़ा, लेकिन भाई उससे कुछ भी फ़ायदा नहीं हुआ। मुझे लगा कुछ खाने पीने का सामान मिलेगा, लेकिन नहीं भाई, फालतू में मैंने उसको मतलब बीस को ये कर लिया एग्रेसिव मेरे ऊपर। ओके वो यहाँ पे था ये, यार निकल चल, निकल निकल चल निकल। एंड मैंने दो मार दिए हैं गाइज, दो वेंजा आई मीन वुदान वॉरियर्स मैंने मार दिए हैं। इनसे मैं सामान कलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है, फटाफट से। ओके मैंने सामान कलेक्ट कर लिया गाइज। ऑल राइट गाइज, मैं यहाँ पे आ चुका हूँ एंड यहाँ पे एक गुफा टाइप का बना हुआ है, ठीक है। तो गुफा के अंदर चलते हैं एंड देखते हैं भाई क्या टास्क आया है क्या नहीं। उससे पहले ये चीज़ें मैं कलेक्ट कर लेता हूँ। दो मीट मुझे यहाँ से मिले हैं एंड अभी कुछ कलेक्टेबल चीज़ें नहीं है मेरे ख्याल से। हाँ अच्छा नहीं, मैं एरो को ऐसे जला सकता हूँ, बस सिर्फ जला ही सकता हूँ। एंड यहाँ पे उजाला आया है भाई इसी एरो की वजह से, क्योंकि मैंने इसको जलाया, ठीक है। और गाइस किसी की आवाज़ आ रही है, कोई तो है गुफा के अंदर। मेरी एरो लेनी है भाई मुझे। अच्छा नहीं, कुछ स्टोरी जला है। एंड भाई ये वही बंदा तो नहीं, ये वही बंदा है जो शुरू शुरू में स्टोरी बता रहा था अपने लोगों को। फर्स्ट एपिसोड में तुम लोगों ने देखा होगा। स्ट्रॉन्ग स्पिरिट, स्ट्रॉन्ग स्पिरिट, ताकतवर आत्मा, ताकतवर आत्मा, यू आर द वन. ये बोल रहा है कि तुम ताकतवर आत्मा हो, टकार को बोल रहे भाई ये।
Waita Walshna.
Who are you wolfman? तुम वुल्फमैन हो, वुल्फमैन। I am टेंसे, इसका नाम टेंसे, और ये अपने को बोल रहा है तुम वुल्फमैन हो क्या? वो बोल रहे हैं कि मैंने कुछ स्ट्रॉन्ग स्पिरिट्स को कॉल किया था, जैसे कि bear, rhino and tiger, and तुम आ गए, इसका मतलब तुम स्ट्रॉन्ग स्पिरिट हो। मतलब ओके तो अपना बंदा बोल रहा है टकर उसको को तू चल, मेरे पास सेफ जगह है, तू आ जा सेफ जगह पे। ओके टेन से अपना हैंड मांग रहा है उसको, गिव हैंड, और हाथ काट लिया भाई। इसके इरादे क्या है भाई? ब्लड फॉर स्पिरिट विजन, भाई ये खा रहा है, ब्लड खा रहा है भाई ये। ओके चूहे का ब्लड एंड अपना जो टकर है उसका ब्लड उसने मिक्स कर दिया है।
Wasnas.
Drink from vein of life, life कुछ तो लाइफ का वेम है, उसके लिए पीना है अपने को ये। ड्रिंक टकार, उबाफी <laughs> पीने को बोल रहा है ये, तो फटाफट से पी लेते हैं हम लोग।
Wafi.
Let your spirit walk, let your walk free. भाई ये बोल रहा है कि तुम्हारी आत्मा को आज़ाद होने दो एंड घूमने दो। ओके शायद से अपनी आत्मा अभी बाहर आएगी और घूमने लग जाएगी शायद, पता नहीं भाई। Vision of beasts, okay vision of beasts, find the guide. तो मुझे टास्क मिला है फाइंड द गाइड, मुझे गाइड फाइंड करना है। अभी गाइड कौन सा है इनमें से पता नहीं भाई। The beast do not fear, अच्छा मतलब टकार बोल रहा है कि भाई ये जो प्राणी है ना वो डर नहीं रहे मुझसे। मतलब जो दूसरी, दूसरा वर्ल्ड है ना वहाँ पे तुम लोग देख सकते हो, वहाँ पे तुम लोग देख सकते हो कि सारे के सारे जो बीस्ट है जो कि एनिमल्स है वो टेंस को डर के भाग जाते हैं, ठीक है, टकार को डर के भाग जाते हैं देख के। वेयर do you, अच्छा ये कहीं पे लेके जाने वाला है शायद से हमें, पता नहीं भाई। ये आउल है एंड ये आउल कहीं पे तो लेके जा रहे हैं अपने को, ठीक है। ओके ये क्या हो रहा है भाई? अच्छा मैं उड़ रहा हूँ, मैं उड़ रहा हूँ शायद से, और मुझे उसको फॉलो द गाइड, अच्छा मुझको उस आउल को फॉलो करना है शायद से। उस आउल को मैं फॉलो कर रहा हूँ एंड ये जंगल के बीचों बीच कहीं से तो जा रहे हैं भाई, एंड पानी के अंदर चला गया। चलो मैं भी चलता हूँ पानी के अंदर। एंड ये रहा आउल, ये जा रहा है उधर, इसी के पीछे पीछे मैं जाता हूँ। एंड भाई पानी के अंदर तैर रहा है शायद से, मछलियाँ दिख रही है मुझे आजू बाजू में। एंड कुछ और आया है भाई वाटरफॉल टाइप का पानी के अंदर, बहुत ही ज़्यादा प्यारे ग्राफिक्स दिख रहे हैं गाइस अभी फ़िलहाल के लिए। एंड वहाँ पे जाके वो आउल रुका है शायद से। फॉलो द गाइड, मुझे अभी भी उसको फॉलो करना है, ठीक है। तो वो रहा एंड ये वापस से उड़ चुका है भाई, उड़ता क्यों है बे तू? वापस से उड़ के वहां पे जाके बैठा है ये। चलो ठीक है उसके पास जाना है मुझे अगेन। एंड ये वापस से उड़ा भाई, कहाँ पे लेके जा रहा है भाई तू मुझे? अबे यार कहाँ पे लेके गया वो? अच्छा वहां पे जाके बैठा है। और मैं गाइस है ना स्प्रिंट करके नहीं भाग सकता हूँ, पता नहीं क्यों। मतलब पहले अगर मैं शिफ्ट दबा के भागता था ना तो मैं बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से भाग पाता था, लेकिन फ़िलहाल मैं नहीं भाग पा रहा हूँ, पता नहीं क्यों। मतलब गेम का मैकेनिज्म ही ऐसा बनाया है इन लोगों ने कि मैं भाग ना सकूँ स्प्रिंट करके। यहाँ पे रहा अपना आउल, शो मी, ओके कुछ दिखा बोल रहा है।
ओके टकार बोल रहा है कि मेरे को दिखा, क्या दिखा अभी पता नहीं है। मतलब आउल कुछ दिखाना चाहता है भाई अपने को शायद से, ऐसा लग रहा है मुझे। ओके एक और वाटरफॉल, और मत बोलना कि ये वाटरफॉल के अंदर जाएगा। नहीं नहीं, वाटरफॉल के अंदर नहीं जाना था। एंड मैं एक बार भी मरा नहीं होगा इस गेम के अंदर। <laughs> नहीं, एक बार मरा था शुरू शुरू में, उसके बाद में एक बार भी नहीं मरा हूँ भाई। एंड वाटरफॉल के अंदर चला गया भाई, हमें भी जाना है शायद उसके पीछे, हमें भी उसको फॉलो करना है मे बी। एंड वो रहा अपना आउल, और भी उसको फॉलो करता हूँ। एंड वो रहे नीचे मैमथ वगैरह है नीचे। लेट्स गो, मुझे वापस से आउल को फॉलो करना है। एंड गाइस मैं लिटरली उड़ रहा हूँ यार इस गेम के अंदर। <laughs> इंसान भी उड़ते हैं भाई इस गेम के अंदर। नहीं, अपनी आत्मा है भाई ये, गायब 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 हो गया ये, गायब हो गया भाई। What the freak. अच्छा अपना आउल गायब हो गया था एंड मैं अभी नीचे गिर चुका हूँ। शायद से मैंने बोला था कि अभी तक मैं मरा नहीं हूँ, एंड मैं मर गया हूँ शायद से गाइस इस गेम के अंदर। फॉलो द गाइड. अच्छा नहीं, नहीं मरा हूँ मैं, नहीं मरा हूँ मैं। अभी उसको वापस से फॉलो करना है यार, ये बात बात पे तो उड़ जाता है। एंड ये टाइगर भाई मुझे मारेगा तो नहीं ना, पता नहीं यार। ओके वापस से वहाँ पे जाके बैठ गया है वो। एंड मैं अगर वहाँ पे जाऊँगा नहीं, वापस से उड़ जाएगा, देखना भाई ये वही कर रहा है। टेम, अच्छा नहीं टेम करना है guys, literally what the freak. Shah okay अच्छा मतलब मेरे आत्मा ने उसके आत्मा को टेम कर लिया शायद से, ऐसा ही कुछ सीन है। और इसने कुछ सीटी बजाई। Now you be my eyes in the sky. Okay तो टकार बोल रहा है तुम मेरी आंखें बनना भी आसमान के लिए। विजन ऑफ बीस्ट्स, ओके मतलब एनिमल्स का विजन हम लोग ले सकते हैं। लेट्स गो। और अपन लोगों ने एक आउल को टेम कर लिया शायद से, पता नहीं, देखना पड़ेगा गाइस। ओके उठ चुका है, उठ चुका है अपना टकार।
Faran habandata.
You bond with owl a dream. अच्छा नहीं, सपना बोल रहा है ये,
Nasudnia. Tabar shayu warpati kala.
टेन से बोल रहा है कि सपना नहीं था ये।
Guarpati.
Shra!
अच्छा मतलब टकार अभी बीस्ट मास्टर बन चुका है गाइस।
Guai guarpati. Ubargo shayu tusidaha. Usa diyuti yaugada.
ओके अभी हम लोग किसी भी एनिमल्स को शायद से टेम कर सकते हैं, ऐसा ये बोल रहा है अपना टेन से।
Guarpati. Faran habandata. Kubalsan guar habanda magata.
ओके तो ये बोल रहा है कि तुमने आउल के साथ, तुमने आउल को तो टेम कर लिया, तुम वुल्फ को टेम कर सकते हो क्या?
Ulaukawal waida walwaswa. Haiwa si bargwa shayu. Tushidaha magata.
ओके किसी वाइल्ड वुल्फ के लीडर को अपने को टेम करना है शायद से।
Tum yauga.
Join me Wenja, gather in the west.
Jara Nartar Lajarsh.
Tilao kasap
अब follow your light I have no choice.
Musanu.
Okay तो हमें किसी वुल्फ के लीडर को है ना, किसी वुल्फ के लीडर को गाइस हमें टेम करना है, ठीक है।
Jausma.
ओके तो अपन लोग सबसे पहले वुल्फ को टेम करेंगे एंड then इस वाले एपिसोड को है ना एंड कर देंगे, ठीक है। तो वुल्फ को टेम करने के लिए कहाँ पे जाना है मुझे? ओके तो फाइनली गाइस मैं गुफा से बाहर आ चुका हूँ। Z Z now press to call owl and survive surrounding area. Okay मैं जेड दबा के आउल को बुला सकता हूँ एंड मैं आउल का विजन ले सकता हूँ गाइस। बेसिकली इनके आत्मा को मैं कंट्रोल कर सकता हूँ अभी शायद से। एंड यहाँ पे कुछ उड़ान वॉरियर्स है। वी दबाने से मैं हंटर विजन ले सकता हूँ। जी दबाने से beast, send beast, send beast way point. अच्छा मतलब अगर मैं स्पेस दबाऊंगा ना तो कुछ वे पॉइंट आएगा शायद से। चलो यहाँ पे मैं कुछ वे पॉइंट कर देता हूँ गाइज एक, एंड क्वाइट जेड से वापस से क्वाइट होगा, ठीक है। एंड मैं वो कुछ सांप सांप काट लिया भाई, पॉइजन। सांप अगर तुमको काटे तो तुम पॉइजनस होगे, बीज ने काट लिया तो पॉइजनस होगे। एंड कुछ उड़ान वॉरियर्स है जो तुम्हारे ऊपर बम फेंकेंगे उसमें भी पॉइजन होता है। एंड तुमको इसका एम्प्टीट्यूड इस वर्ल्ड के अंदर ही ढूंढना पड़ेगा कहीं पे, तो पता नहीं भाई अभी क्या होने वाला है मेरे साथ, पता नहीं भाई अभी आ, क्या करना पड़ेगा भाई मुझे। मैं पॉइजनस हो चुका हूँ एंड क्या करना है मुझे ये भी नहीं पता अब मुझे। क्या मतलब मैं मरने वाला हूँ अब? तू मर यार, तू क्यों काटा मेरे को साले, क्यों काटा तूने है? इसको मार के मैं इसको कलेक्ट नहीं कर सकता भाई, ऐसे ही फालतू में दे रखा है ये, इसको मैं कलेक्ट नहीं कर सकता, मैं फालतू में इसके पास गया। चलो ठीक है, पता तो चल गया है ना अब इसकी, अब इसके पास नहीं जाना है, ठीक है। और मैं पॉइजनस नहीं हुआ हूँ शायद से। ओके मुझे लगा मैं पॉइजनस हो गया लेकिन नहीं हुआ हूँ, ठीक है भाई। अबे यार मेरे पे हाइनस ने अटैक कर दिया भाई, हाइनस ने मेरे ऊपर अटैक कर दिया। एंड लेट्स गो, इसकी स्किन्स मैं लेता हूँ। स्किन गाइस मैंने इसकी उठा ली है एंड अभी मैं अपने बैक पैक को फाइनली अपग्रेड कर सकता हूँ गाइस। लेट्स गो, अपग्रेड कर दिया मैंने। एंड अभी मैं कितना एरोस कैरी कर सकता हूँ ये चेक मुझे करना पड़ेगा। लेकिन एरोस क्राफ्ट करने के लिए मुझे थोड़ा सा वुड चाहिए होगा एंड वुड मेरे पास फिलहाल तो नहीं है। थोड़ा सा वुड मैं कलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है गाइस। अरे भाई वुडन वॉरियर्स मेरे पे अटैक कर रहे हैं भाई, फालतू में अटैक कर रहे हैं भाई, मैंने उनको कुछ करा भी नहीं था। लेट्स गो, तुम्हारे भाई ने जले हुए एरो से इनको मारा है एंड ये लोग जल चुके हैं एंड मैं भी जलने वाला था अभी जस्ट। लेट्स गो, मुझे थोड़ी सी लकड़ी चाहिए ताकि मैं एरोस क्राफ्ट कर सकूँ, ठीक है।
और यहाँ पे कुछ टास्क आया हुआ था, E to accept, find the wolf pack leader and tame the beast of fight by your side. Okay तो मुझे एक उडान hunt wolves must stop them.
Udam Walwan. Aishavchu.
अच्छा जो उडान वॉरियर्स है ना वो निकले हैं वुल्फ की हंटिंग करने के लिए, ठीक है। और हमें चाहिए वुल्फ का लीडर, तो क्या पता भाई वो वुल्फ के लीडर को मार दे, इस वजह से हमें सबसे पहले जाके उसको टेम करना पड़ेगा, ठीक है। और गाइस मैं बीच में पॉइजनस हुआ था ना, पता नहीं मैं कैसे ऑटोमेटिकली क्योर हो गया। तो लेट्स गो, मुझे सबसे पहले क्या करना है, जेड दबा के आउल विजन पे जाना है, ठीक है। हाँ तो अपने आउल विजन पे जाना है एंड कुछ उडाम वॉरियर्स को है ना गाइस, मैं मुझे ना कुछ उडाम वॉरियर्स को मार्क करना है, ठीक है। उस वाले लोकेशन पे मैं जा जा रहा हूँ एंड वहाँ पे मुझे सबसे पहले मार्क करना है, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़े से उडाम वॉरियर्स है, हाँ उडाम वॉरियर्स वो रहे, तो मैंने मार्क कर दिया गाइस लोकेशन को।
Tar. Udam Wantar.
जाता हूँ एंड उनको फटाफट से मार के आता हूँ, ठीक है। उससे पहले थोड़ी सी लकड़ी कलेक्ट कर लेता हूँ ताकि मैं ज़्यादा से ज़्यादा एरोस क्राफ्ट कर सकूँ। ओके तो अभी मैं ना थोड़ी सी एरोस गाइस क्राफ्ट कर लेता हूँ। बो को मैंने हाथ में ले लिया है एंड 11 एरोस में अभी एक साथ क्राफ्ट कर सकता हूँ। पहले सिर्फ और सिर्फ 8 एरोस में क्राफ्ट कर कर सकता था।
Wenja. Hey. Shasta Traupa.
कुछ वेंजा वेंजा बोल रहा है भाई ये, इनको मैं मार सकता हूँ ना अभी। Let's go, silent killer, let's go. दो मैंने मार दिया, ये रहा तीसरा, तीसरे को भी मैंने गाइस मार दिया है एंड पूरी की पूरी जगह पे आग लग चुकी है क्योंकि मैंने इसको आग से जला हुआ एरो मारा था, ठीक है। लेट्स गो, इससे मैंने सामान कलेक्ट कर लिया है, इससे भी सामान मैं कलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे इन लोगों ने ये एक वुल्फ मारा है यार, ये लोग वुल्फ हंटिंग कर रहे हैं भाई, देखो यार कितने सारे वुल्फ वगैरह मारे इन लोगों ने। एंड तीसरे बंदे की बॉडी कहाँ पे थी, ये रहा तीसरा बंदा, इसकी बॉडी से भी मैं सामान कलेक्ट कर लेता हूँ गाइस। ओके तो मुझे एक और टास्क मिला है, use meat to craft bait, Q hold करके करना है मुझे शायद से। ओके तो ये रहा बेट। अच्छा मतलब मुझे वुल्फ को बेट करना है शायद से एंड देन टेम करना है, पता नहीं भाई वुल्फ को बेट करना है मुझे, पता नहीं क्यों। तो थोड़े से वुल्फ बेट मैंने क्राफ्ट कर लिया है, दो क्राफ्ट करे खाली। Follow the blood trail to the wolf then hold V to use your hunter vision. Okay तो मुझे कुछ ट्रेल फॉलो करना है हंटर विजन। अच्छा मतलब ये जो पैथ है ना ये किसी के फुट स्टेप है शायद से, ये वुल्फ के ही है, इसको मुझे फॉलो करना है शायद से। आगे एक जंगली सुअर है और वी दबा के कुछ, ओके ये फुट स्टेप और आगे जा रहे हैं।
तो मैं और आगे जाता हूँ, ठीक है। फुटस्टेप जा रहे वहाँ पे। बेट एंड टेम बीस्ट, तो बेट कैसे करना है ये लोग मुझे सिखा रहे हैं अभी। ओके, तो बी दबा के मैं कौन से कौन से बीस्ट मैंने टेम करे ना वो मैं देख सकता हूँ। और जो बीस्ट है ना उसको जब मैं बेट डालूंगा ना, बेट मतलब खाना, और वैसे ही मैं जैसे ई प्रेस करूँगा ना, होल्ड करूँगा ना, तो वो एनिमल टेम हो जाएगा शायद से। एंड यहाँ पे एक बियर है, शायद से मैं बियर को भी टेम कर सकता हूँ गाइज। ओके, तो अबे यार इस बीज ने हमला कर दिया भाई, क्या ये? ओके ओके, तो बेट मैंने डाल दिया गाइस, बेट मैंने डाल दिया है एंड इसको धीरे से मैं टेम कर सकता हूँ शायद से अभी। एंड लेट्स गो, बेट डाल के भी मैंने इसको फाइनली टेम कर दिया है गाइस वुल्फ को। इसको टेम करना थोड़ा सा हार्ड था, दो तीन ट्राई गए हैं मेरे इसमें, दो तीन यार दो ट्राई गए हैं, लेकिन फाइनली मैंने इसको टेम कर दिया है guys. You can order your beast to attack a target, go to location aim while. Okay, तो गाइज मैंने जिस एनिमल को टेम करा है ना उससे मैं दूसरे एनिमल्स पे या फिर मेरे एनिमीज के ऊपर अटैक करवा सकता हूँ। अगर वो जख्मी हो गया मेरा एनिमल तो मैं उसको है ना ई दबा के हील कर सकता हूँ, एंड अगर वो मर गया तो मैं उसको रिवाइव भी कर सकता हूँ भाई। आ, ये चीज़ बढ़िया है। तो हाँ, तो ये रहा मेरा पेट, इसको मैं पेट करता हूँ गाइस। पहला एनिमल अपना यहाँ पे टेम हो चुका है, पहला नहीं दूसरा बोल सकते हो, क्योंकि मैंने पहले एक आउल को टेम करा था एंड अभी एक इसको टेम करा है, ठीक है। ओके, तो मैं अपने <laughs> तो गाइस मैं अपने वुल्फ से ना अटैक करवा के देखना चाहता हूँ यार। टेंशन ने बोला था कि भाई तुम है ना एक वुल्फ का लीडर है उसको टेम कर लो, एंड फाइनली मैंने टेम कर दिया है गाइस। एक टास्क आ रहा है यहाँ पे कुछ तो भाई, यहाँ पे वेंजाज है, रुक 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 रुक, यहाँ पे वेंजाज है भाई, यहाँ पे ऐसे करके मुझे जी दबाना है शायद से। लेट्स गो, जी दबाया मैंने एंड अपना वुल्फ उसको मार देगा। लेट्स गो भाई, अब तो बहुत ही ज़्यादा इजी गेम हो गया यार ये। दूसरा भी यही कहीं पे था ना, कहाँ पे गया दूसरा, कहाँ पे गया? ये रहा दूसरा, मार इसको भी मार जा। <laughs> भाई अपना वुल्फ अभी खतरनाक है भाई, मतलब मैं तो पहले से ही इस गेम में पावरफुल था, अब और भी पावरफुल हो चुका हूँ क्योंकि मेरे पास एक वुल्फ आ चुका है गाइस। एंड आगे जाके नेक्स्ट वाले एपिसोड में शायद से हम लोग टेम करेंगे। Okay beast master, okay beast master मुझे मिल चुका है कुछ किताब। गाइस मैं ये बोलना चाहता हूँ कि नेक्स्ट वाले एपिसोड में ना शायद से हम लोग एक टाइगर को टेम करेंगे, हो सकता है ना वैसा। तो चलो यार इस वाले एपिसोड में इतना ही था। आई होप आप लोगों को ये वाला एपिसोड अच्छा लगा हो। अगर एपिसोड अच्छा लगा हो तो एपिसोड को लाइक एंड चैनल को Subscribe जरूर से कर देना। मैं मिलता हूँ आप लोगों से ऐसे ही नए नए मज़ेदार गेम प्ले वीडियोस में। तब तक के लिए tata, bye bye, take care guys, good bye gamers.